नमस्कार, MP News कास देख रही हैं आप और आपके साथ मैं हूँ आस्था शीवास्ताविसी के साथ अब घबरे विस्तार से किसानों को खेती करने की विधी बता कर नाम रोशन कर रहे हैं आप लोगों को बताते चले कि फतेहपुर जिले के क्रिशी विग्यान केंड से बैग्यानिकों को यह लालसा रहती है कि रामसिंग पटेल बुलाएं और अपने खेतों में घुमा कर दिखाएं फसलों को जिससे अन्य किसी को भी वहविधी बताई जा सके आये सुने क्या कहा डॉक्टर जगदीश किशोर क्रिशी बीज बैग्यानिक डॉक्टर अलका कटिहार ग्रह वाटिका और नोडल अधिकारी और क्रिशक रामसिंग पटेल ने आप देख रहे हैं MP न्यूज कास्ट उत्तर प्रद वरंडबें माहौल में बहुत बीमारियां हो रही हैं स्वाससशंसावंदित बहुत बीमारियां हो रहे ंजिस में मुक्त अस्वाह एक स्वाइक पीज्ट शाइय तो जमकत करना नुम्राइब एक ली प्राखर्ट के, चैनल हो क्याका राधिक्री के लिए फिरो नरत है पौतिक करेंगा हुआ कि अगे जयुझा, कि ने कूं और मेरे झ्जितनी भी हमारी किशक महला हैं सब गर में चोटी सी जगे में हम एक उसक वाटिका लगाते वह बिलकुल रसायन बुख लग आते हैं जिसमें जीवा अम्रत है, घना जीवा अम्रत है, बीज को सोधित करने के लिए बीजा अम्रत है और दस पंडी अर्क जो भी हमारे कीप नासक लगते हैं उनको खतम करने के लिए हम लोग दस पंडी अर्क महलाओं को अपने घर पे ही बनवाते हैं जिनका प्रयोग वो अपने कि हमको सारे मोटे अनाजूं का सेवन हमारी जो महलाइय है उनको करना है और जो जी सा बजार धाय में संवर्धन करकिं उनको बनवाना है इसमें उनको मुझे बनवानी है, बिसकित बना रही है हमारी क्रिशक महला है और जिसमें हमारा मल्टी ग्रेन आटा है केवल गेहूं का अटा अगर हम प्रयोग कर रहें तो हमारे स्वास्त की दिर्ष्ट से अच्छा नहीं है अगर उसी में हम मोटे अनाज का समावेश करेंगे जैसे जौर है बाजरा है मक्का है रागी है सावा है कोदो है इन सब चीजों क अगर हम अपने आटे में समावेश करके बजार में बेशते हैं तो वह स्वास्त की दिर्ष्ट से भी अच्छा है और हमारी किर्षक महलाएं उससे आए भी अर्जन बहुत अच्छा करेंगे आपका हम परिचे जाना चाहिए राम शिंग पटेल ग्राम पोस्टों ब्लाक मन तो अप सर्व मेरे पिता जी की सांथ लेकिन मेरे पिता जी परंपरगत तो इसे खेती करते थे दान गेहूं जोर जेजे लेकिन जब हम आप खेती और सिच्छा साथ साच चलिके पैत्रिक हमारे खेत किसी थी तो तब ही से हमारा रुजान खेती पे रहा और तोड़ा पई यमान के लिए 88-89 से हमने जो है काई स्क्राप मलब नगदी पसलों पे हम काम करना सुरू किया था मतर पे भिंडी पे और टमाटर पे फिर मिर्ची पे लेसुन पे परवल पे बड़े पैमाने पे हम काम के लेकिन इसके बाद हम फिर जमीन घट रहे हैं आवादी बढ़ रह तो कैसे हम देश की जनता का पेड किसान भर सकता है इस पर मेरी सोच चली और मैंने कई नई-णई-खोजे की इस पर में कई मंडल इस्तर देश इस्तर और देश इस्तर पर इन्वेटिव हार्मेर वार्ट समाने किया गया उसमें क्या है कि जिसे अभी आपने देखा कि उसी खेत में टमाटल लगा है उसी में चना है उसी में परवल गड़ा है एक हमारा सही फसली मॉडल है जो हम कहते हैं एक एकर में कम से कम किसान अगर सही करता है तो पांच लाग रुपे उसमें क्या है लैसुल में पपीता उसी में परवल उसी में खरवूजा उसे में हल्दी और उसमें आँकरी में हम लोग चना एक साल का है लागर चकर चलता हुआ तो मैं तो किसानों के बीच में एही कहता हूम कि जो करो दो चीज का ध्यान रख्के करो एक तो बीविदी करों जितने खेती है हम उसको बांड के एक फसल पे टोटल ना करें ऑर दूशरी फसली यह कोई आज नई चीज नहीं हमारे पूर्वच करते थे के वला हमें थोड़ा परिवर्तन करना जिसे ज्वार अरहर तिली उराद इस साथ में करते थे बहुते थे होता था तो अब हम लोग का स्क्राफ सब्जी वाली फसलों में इसमें नगत पैसा रोज भी के रोज नगत जैसा कि यहां देखते हैं एक फसल से की जगें उसी के साथ में यह कई फसले लेते हैं इस भी से मैं आप से चर्शा करेंगे कि इसका कैसे क्या निस्ट कि देखिए भाई यह जन पर जो गाह है और ग्लाग में है जब से मैं पीछे डिड़ साल से आया हूं यहां पर मैं भी देख रहा हूँ कि यह हमारे रामसीम्श बैई यह दिन रात जब भी मैं यहां पर कभी फिल्ड पर आया है या कहीं बात की तो बोले साफyim कहा हमें की खेंगे मिले लेए हूं इनकी जब हमने अन लोगों से भी बात की तो देख समodore-श़र भजआए बज़े आते हैं इनका राद दिन का पता ही नहीं है यह तो बिलकुल इस तरीके से लगे वे भूत भी पीछे हड़ जाता है तो इस तरीके जब मनें खेट देखा और यहां पर पांच-छे फसल ले रहे हैं इसी में इनका चना लग रहा है इसी में इनका परवल लग रहा है यह एक ही चुकि यह हमारी सैफ हसली के रूप में यह खेटी को बहुत तेजी से चला रहे हैं रही बात चुकि संगर्शील किसान हैं बहुत अच्छे क्रशक हैं कई बार के लिए जिनपद से प्रदेश से इनको सम्मानित किया जाता है और अच्छे भी लोग हैं अभी महा हमिसान हैं और यह उतने लेविल पर यह अपनी बात को भी कई बार के लिए प्रबुद्द होने के कारण इनको बुलाया जाता है ौद इसलिए कई बार के लिए चीज आते कि भाई ये राम सिंग जी को ही क्यों सम्मान मिलता है तो जो मेरी समझ में आया कि ये रिजिड हैं ये महनती हैं और उस मेहनत से ग्यानवान भी हैं मास्टर ट्रेनर भी विश्विद्य लेकि बनाए गए हैं चंसे का राजाद में तो इनको काफी कुछ ग्यान भी और इसलिए ट्रेनिंग देने जाते हैं और ये अपनी सहफसली की पूरी आकला दिखाते हैं कि हमारे पास इसमें दो लाग रुपए मिलेगा इसमें चार कि हम कहां कर और कितने जल्दी पहुंच जया और किसक को अपने जनपत में तो विश्यस्ता और सहम करें फिर हम प्रदेश लेविल पे भी हम बात कर लें आपको सुपर्चे मैं डॉक्टर जग्दीश किसूर फजल सुरक्षा वैग्यानिक क्रशिवी ग्यान केंद्र थरिय आँ फटेव पूर